क्या बक्वास कर रहे हो तुम। तुम्हारे बाप का खुनी हो मैं। हाँ, तुम्हारे वज़े से मेरे बापो की जान गई। बापो ने मुझे जो कुछ में बताया था। वो कानौन के सामने तुम्हें गुने का थावित करने के लिए भले काफी ना हो। लेकिन मेरी आखे खोले के लिए काफी है आज से वो सारे रिष्टे खतम हो गए जो पैसे की लालिष में तुमने हमसे जोड़े थे ठेला तुन सुन लिया ना बेटी देख ली ना जोपटपट्टी में रहने वालों की असलियत देख ली डैडी जोपटपट्टी और महलों में रहने वालों की असलियत भी क्या मतलब मतलब बिलकुछ साफ है जिस तरह अतुल की आँखे उसकी पिताची की बातों ने खोल दी उसे तरह मेरी भी आँखे आपके अच्छतर सिंग के पीछ हुए जमिन के अग्रिमेंट ने खोल दी ऐसे अरब पती और पहिमान पाप से तो इस खरीब पती का छोबड़ा भैतर है कंचकम उसकी तीवारी खून से तो रंगे हुई नहीं है चलो अतुल यह दुनिया का सबसे बड़ा बदकिसमत पाप है जिनके पास करोड़ो आरबर उपर तो है पर बेटी के कंचा दाम कंच से वो कभे मुपने होगा कभी नहीं बेटी बेटी मेरी बात तो सुनो अरे का उस रात के धेर में अपनी जिंदगी को डूडने जा रही हो तो राम नाम सत्य है उतारो भाए उतार। आराम प्रताप क्या है यह वही आदमी जो उस दिन पापू से मिलना है था हाँ मैं वही आदमी हूँ जिसने तेरे बाप को शम्शान खार तक पहुचाया अब तुम दोनों की बारी है क्योंके चतुर सिंग ने एक कसम खाई है कि तुम दोनों की चीता की राख से वो तिलक लगाकर ही भूजन करेंगे यह रही तुमारी चीता फिर देर किस बात की है चलो बड़े बेटे से इस शुबात करो आगास गाह प्राण रहा है खढ़ए इस खब फिजए एक अजो को अजैसा नहीं एक अज़ से अज़ हम लग अज़े को हम भी का अज़िंग से लेगउरी गूप है? कर दोटों किया की अरे गबराती क्यों हो देशमोग, अब तक तो जलकर राग बन चुगा होगा, अरे तुम लोगों को अपने दोस्तों पर भरुजा ही नहीं है, बस बस अब ये भाशन बन करो हमारे कान के परदे पट रहे हैं, बस बन कर, रामदीन, कौन बोर रहा है, चला मत, और मेरी बात अच्छी तरह से अपने भेजे में उतार ले, तुने मेरी राख मंगवाई ती टिका लगाने के लिए, मैंने तरह भड़वो की राख भेजी है, पूरे बदन को लगा ले, ठंडा कर, अपना भेजा ठंडा कर, चतुर के आदमियों के चिता जलाना, तुम जैसे पागलों की बस की बात नहीं है, ठंडा कर, यकीन नहीं आता तो उस राख को मसल कर देख, तेरे पालतु कुत्ते की निशानिया उसमें मौजूद है, अबे हराम के, तुने जलती हुई आख में हाथ डाला है, हम तुमें ऐसे जल कि तेरे जाने वालों को गंगा में बहाने के लिए तेरी राख भी नसीब नहीं होगी, अरे मुझे जलाने की बात छोड़, मैं तो तुझे ऐसी माउत मारूंगा, ना तो तुझे जमिंग नसीब होगी ना आस्मा, अतुल भाई, अतुल भाई, अतुल भाई, अतुल बड़े की भाई जान, क्योंकि अभी इस बस्ती का मालिक चतुर सिंग है, लक्षमी दाश जी ने बस्ती बेज दी ओर नोटिस पढ़कर हम लोग आये हैं अरे भार में गया वो नोटिस और भार में गया चतुर सिंग, मा भी नोटिस पढ़के चतुर सिंग की तो नहीं अतुल, तुम ऐसा नहीं करोगे, इसे हमारा केस बिगड़ जाएगा, उन लोगों ने अगर कानूनी तोर पर बस्ती हटाने की कोशिश की है, तो हम भी कानून का सहारा लेंगे, चलो मेरे साथ कानून हर किसी के लिए बना है, लेकिन अदालत की नजर में, जो गैर कानूनी है, उसके लिए जच की हैसियस से मैं कुछ नहीं कर सकता ये स्टे ओडर ना मुंकिन है, मगर जच साहब, अगर मेरे पिता जी ने चतुर सिंगों समीन बेची होती, तो कम से कर मुझे मुझे मालूम तो होता, उसके कांग्जात होते मेरे पास जच साहब, जिस तरह आपने 24 गंटे में कानूनी तौर पर हादारों लोगों को बेघर करने का नोटिस जादी कर दिया, उसी तरह उसे रोकने का भी तो कोई कानून होगा मिस मेगा, सलाह के लिए वकीर होते हैं, जच नहीं, जच का काम है सिर्फ फैसला सुनाना जानती हूँ, जानती हूँ, जानती हूँ जच साबाद छिता रहा, जानती हूँ, कि इस बार भी आपने पैसे खाकर पड़े होश्यारी से शुकरवार की शाम को यह फैसला सुना दिया, हाद साटेडे हैं, कल संडे, और परसो नफरातरी की छुट्टी लेकिन इतना याद रखना जद साहब, यह जो गरीबों की बद्दुआएं और चीखें हैं न, यह साय नहीं जाती, और जब उपर वाले अपना फैसला सुनाएगा, तुम भी बच नहीं पाऊगे चतुर सिंग, उपर वाले के हाद से तु बचे ना बचे, लेकिन मेरे हाद से तेरे को कोई ने बचा सकता, अगर एक बाप की आउलाद है, तो एक बार मेरे सामने आकर दिखा तु भौकता बहुत है, आराम के, और भौकने वाले कुट्टे हमें पसंद नहीं अगर अपने बाप की आउलाद है, तो आजाना महलक्षमी चौक पे, हम हर साल नौरत्री को मा की पूझा करने वहाँ जाते हैं अरे जितनी मन्नते मांगने आए, आखरी बार मांगने, ये तेरी जिन्दगी के आखरी पूझा होगी क्या, चतुर सिंग का खुन ओ खुदाया, ओरी बापा, दादा का खुन हो गया, किसने किया खुन अरे छोड़ो ये सब बाते, मुझे तो चिंता ये है कि शेर का क्या होगा, हम सब का क्या होगा बहस मत करो कमिशनर, जो आदमी चतुर सिंग जैसे खतरनाक आदमी की चिता जला सकता है, वो तो हमको कभी भी शंसान घट पहुचा सकता है मगर ऐसा हर्गेज नहीं होगा सर सुनो, सुनो, कमिशनर, कल टीवी सेंटर में जनता की अदालत प्रोग्राम में हम सब लोगों का इंटर्व्यू है ऐसा बंदोवस होना चाहिए वहाँ पर कि परिंद भी परना मार सके, समझे कादर तो इधर है ना यस सर अंडू चरह पेछे रहे आज जनता की अदालत में जनता के सामने जनता के प्रतिनिधी मंत्री श्री बाद्वाण प्रबन राव देशमुक, विपक्ष के नेता श्री चंदर सेन आजाद, कानून के रक्षक इंस्पेक्टर सत्यवादी दूबे, न्याय मूर्ती श्री हुकम अली जाबिर तथा इस शहर के सबसे बड़े बिल्डर मिस्टर योगराज अपराधी के रूप में यहां मौजूद हैं, इन सब पर यह आरोप लगाया गया है, कि शहर में जो हाल ही में दंगे फसाद हुए हैं, जो हत्याएं हुई थी, वो सब इनकी मिली भकत थी. क्या यह सच है देश्मुक जी, लोग आजकर राजनीती को, कानून को और पुलिस को गांधी जी के तीन बंदर कहते हैं, वो बंदर जिनके सामने सब कुछ होते हुए भी, ना कुछ सुनते हैं, ना देखते हैं, और ना कुछ कहते हैं. लेकिए जाप, हमारे यहां लोकशाही है, और लोकशाही में हर किसी को कुछ भी पूछने का और कहने का पूरा अधिकार होता है. मैं आपकी इस बास से बिलकुल सहमत नहीं हूँ. अगर ऐसा होता, तो दूसरे राज्यों की तुलना में, हमारे राज्य में चारों और इतन अगर शांती कभी नहीं होती. अगर चारों और शांती होती, तो पिछले दिनों हमारे शहर में जो दंगे वे, वो क्यों होते? सहाप, यह सब विदेशी ताकतों का हाथ है, क्या करें? देखिए, मंत्री जी, जब भी देश में कोई विपत्ति आती है, तो हर मंत्री का आप चंद्रे सेन जी का भी हाथ था और पाव भी था, यह सब बक्वस है, इसको हम नहीं मानता है, और यह हमारे पुलीस को बिना मतलब बदनाम किया जा रहा है, यह तो आप कहते है, पर लोग तो कहते हैं कि जब दंगे भढ़के, तब दंगे वाली किसी भी जगे पर पुलीस सही वक्त पर नहीं पहुंचे थी, अरे यही तो अपनी पुलीस की असली निशानी है, जब सब कुछ खतम हो जाता है, उसके बाद पुलीस आती है, यही तो रोना है, कि लोग हमें गलत समस्ते हैं, अमारी योजना है, लोगों की समझ भी नहीं आती, अब आपी बदाईए जोपड़ फटी की जगा साफ सुत्री कालोनी बने, तूटे फूटे गाउं की जगा रहगीरों के लिए रिसोर्ट बने, इसमें देश की तरकी नहीं है, बोलिए, पर लोग तो कहते हैं, इसमें आपकी तरकी ज्यादा होती है, सारा धना आप सब लोग मिलकर वटोर लेते निता जी और पुलिस वाले ने तो अपनी सफाई पेश करती, अब जस साब आप और योगराज जी अपनी सफाई में कुछ पेश करना चाहेंगे ऐसे मुआमलों में लोग अगर कानून के रिखवालों पर शक करने लगें, तो फिर सफाई में कुछ कहना क्या? देखिये, हम थेरे व्यापारी लोग, हम अपने धंदे में उनलों का साथ नहीं लेते उनलों का साथ आजकल कौन नहीं लेता है योगराज जी, आप तो माफिया वाले भी राजनीती में उतर आए हैं और आजकल नेता लोग भी अपने क्रिमिनल रेकॉर्ड की बुनियाद पर ही चुने जाते हैं, क्यों देश्मुक जी? आप तो नेता बनने से पहले दमन से चांदी की स्मगलिंग क्या करते थे? देखिये, देखिये, ये मुझ पर जूटा बेकार का इल्जाम लगाया गया है नहीं, आप स्मगलिंग करते थे या नहीं करते थे बस वैसे मैं भी इस बाप को नहीं मनता, क्योंकि हर बड़े नेता को बदनाम करने के लिए लोग कुछ भी बोलते हैं क्यों चंदरेसेंजी, एक दम सच बलता है आपके हर सवाल का मैं एक ही जवाब दूँगा कि अगर जनता की नजर में हम गुनहगार हैं, तो फिर जनता खामोश क्यों है बोलिये, क्यों हमें पिछले पंद्रा साल से इस राज्ज में चुनाव जिता रही है जज साब, हम पर लगाएगे सारे इल्जाम बेबुनियाद है हमारी सफाई में मेरा यही जवाब है अब फैसला आपके और जनता के हाथ में है, सुनाईए अरे असली आदालत आज तक हमारे खिलाब फैसला नहीं सुना सकी तु यह जनता की अधारत क्या खाव सुनाएगी देश्बुक तुम कभी कभी सच बोलता है तुमने अपने सफाई में कुछ कहना है क्या काहना, जो करना था कर दिया जो किया वो सोच समझ कर किया अब कहना आपको है, पैसला सुना दीजिए मुझा मन्जूर है अब बोलता नहीं है आज न्याय मूर्ती शिरी विश्वना सिंग ने अदालत में मंत्री शिरी बबन राव देश्मग, वेपक्ष के नेता शिरी चंदर सेन आजार, न्याय मूर्ती शिरी हुकम अले जाविर, इंस्पेक्टर सत्यवादी दूबे, प्रक्यात बेल्डर योग राज्ट और खोक्य को फांसी के सजा सुनाई, जिन्दा आत्मी के खून के इल्जाम में फांसी की सजा, देखा है पक्या, हमें तो माता के आशिबात और बुलेट प्रूफ जैकेट ने बचा लिया, मगर वो हराम का कानूं की मौत नहीं, चतुर सिंग चिता के दी हुई मौत से मरेगा, बदा करो कौन से जिल में है